Hello everyone, welcome to my channel, this is Sapna, today our topic is simplify and solve with the following linear equations तो आज हम class 8 का simplify and solve with the following linear equations का 8th question पढ़ेंगे इससे पहले बारी वीडियो में मैंने all questions बता रखे हैं वो आप मेरी playlist में जाकर देख सकते हैं तो अब देखे, आज हम 8th question को करते हैं देखे, 8th question क्या है? 15 15, y-4 bracket में है, minus का 2 y-9 bracket में है, plus का 5 y-6 bracket में है, equal to 0 तो अब जो bracket में होते हैं, उसको हम क्या करते हैं? इंटू करते हैं, 15 का y से इंटू करेंगे और 15 का 4 से इंटू करेंगे तो 15 into y, 15y किया? 15y 15y 60, minus का 60, क्यों आएगा? 2, 9 जा 18, minus minus plus, तो plus का 18 plus 5y, 5 into y, 5y 5, 6 जा 30, plus का 30, equal to 0 तो हमने क्या किया? इसको, और इसको क्या किया? इसको क्या क्या क्या? एएएएए यहाँ पर 5 into y, 5y plus 5, 6, जा 30, equal to 0 अब हम क्या करेंगे पहले जो yy वाले हैं उनको एक साथ लिख लेते हैं और जो digit हैं उनको एक साथ लिख लेते हैं जो क्या है नम्मर्स हैं ठीक है तो देखे 15y minus का 2y plus का 5y अब जो नम्मर से उनको हम इधर साइड लिख लेते हैं तो यहाँ पर माइनस का 60 है यहाँ जाकर क्या हो जाएगा इक्वल टू के इधर जाकर क्या हो जाएगा प्लस का 60 प्लस का 18 है इक्वल टू के इधर साइड जाकर क्या हो जाएगा माइनस का 18 और यहाँ पर प्लस का 30 है, यहाँ जाकर क्या हो जाएगा? माइनस का 30 हो गया, अब देखिए 15y, 15y को हम वैसे उतार देते हैं, 3y, क्यों आएगा? क्योंकि माइनस प्लस माइनस होता है, तो हमनी 2y, 5 में से 2 को माइनस किया, तो 3 आया, लेकिन साइन प्लस का आए, क्योंकि 5 क्या है? बड़ा है, 2 और 5 में से कौन बड़ा है? 5 बड़ा है, तो साइन किसका आएगा? प्लस का आएगा, इक्वाल टू, अब देखिए 60, माइनस माइनस प्लस, तो यहाँ पर हम साइन किसका लगाएंगे? माइनस का, क्योंकि 30 बढ़ा है तो प्लस करेंगे यहाँ पर आया 8 और 3 1 4 तो 48 माइनस का आ गया आया उसके बाद देखे 15y और 3 15y प्लस 3y कितना होगा 18y अब 60 मैं से 48 को माइनस करेंगे तो 10 मैं से 8 गया 2 तो यहाँ पर क्या बच्चा 5 5 मैं से 4 गया 1 हुआ अब देखे 12 हो गया अब y क्वल टू 12 अपॉन क्या आएगा 18 आएगा अब यह कटेंगे किस से कटेंगे किस से कटेंगा यह दोनों हमें एक की नम्मर से काटना है जैसे 6 2 जा 12 6 3 जा 18 तो जो y का अंसर आगया वो क्या है 2 अपॉन 3 2 अपॉन 3 तो यह क्या हो गई y की वैल्यू तो y का अंसर आगया 2 अपॉन 3 तो आज का हमारा कुश्यन यहीं पर कम्टीट होता है 8th कुश्यन, नेक्स्ट वीडियो में हम 9th कुश्यन को पढ़ेंगे 9th कि वाचिन यहाँ, थाग सूइब गई, थाखेऴ, चannel